मुम्ब्रा के गुलाब पार्क मार्किट में आज ठाने महानगर पालिका ने कारवाई कर पूरी मार्किट तोड़ दिया है रोड के किनारे जितने भी बाकडे राजु गांजी हॉकर्स के लगाए जाते थे इन सभी बाकडों पर मनपा का बुल्डोजर आज चल गया आपको बता दे कि दो दिन पहले ही ग्रहनिर्माण मंत्री जितेंद्रवाड ने मनपा को कारवाई करने का आदेश दिया था और कल कुछ दुकानों पर कारवाई भी हुई थी मगर आज रोड के किनारे लगे गुलाब पार्क मार्कीट को पूरी तरह से मनपा ने कारवाई कर तोड दिया है आपको बता दे कि इन हॉकर्स को मनपा ने करीब एक साल पहले डेड़ से दो महिने का पर्मीशन लेटर दे कर रोड के किनारे धन्दा लगवाया था उस वक्त मनपा का कहना था कि करीब डेड़ दो महिने बाद इन हॉकर्स को रोड के किनारे से हटा दिया जाएगा मगर लगभग साल भर गुजर जाने के बाद मनपा ने आज कारवाई की है जिन होकर्स पर कारवाई हुई है इनकी मांग है कि इन्हें लीगल होकर्स जोन दिया जाए आज कारवाई के दोरान मनपा अधिकारी धनांजे गोसावी और सागर सालूंखे मौजूद रहे इस कारवाई के दोरान होकर्स यूनियन के लीडर महमद इर्शाद मनपा अधिकारियों से कारवाई रोग देने की अफील करते रहे और वजह भी पूछते रहे लेकिन इसके बावजूद भी अधिकारियों ने आज गुलाब पार्क मार्कीट पर बुल्डोजर चला ही दिया राजु गाजी होकर्स यूनियन के अध्यक्ष महमद इर्शाद ने इस कारवाई पर एतरास जदाते हुए क्या कुछ कहा है आपको सुनाते मत दो कारा आपको सर्फ चला मत तोड़न तोड़ने दो को अन्युद तोड़ने दो कोपो सब्सक्राइब करने पूरा लाइं कर रहे हैं लगार ना जगावों कहा है यह बाद है कि अब फुर्वाइट कर दो पहले सब्सक्राइब पूजह करेंगेंगेंगेंगे करेंगेंगे करेंगे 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 करेंगे